तीसरे मैच के लिए ऐसी हो सकती है भारत की प्लेइंग इलेवन, गौतम गंभीर का खास प्लेयर मचाएगा गदर। भारत ने बांग्लादेश के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज में दो से शून्य की अजेय बढ़त बना ली है। जानिए तीसरे टी ट्वेंटी मैच में टीम इंडिया अपनी प्लेइंग इलेवन में क्या बदलाव कर सकती है। वीडियो को आगे शुरू करने से पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक कर उसे ऑन कर लें ताकि आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। वीडियो को लाइक एवं शेयर जरूर करें, साथ ही कमेंट बॉक्स में कमेंट करते हुए यह बताएं कि आप वीडियो कहां से देख रहे हैं, ताकि मैं आपको थैंक्स बोल सकूं। साथ ही साथ फेसबुक पेज पर देख रहे फ्रेंड्स वीडियो को लाइक शेयर करते हुए कमेंट बॉक्स में बताएं कि आप वीडियो को कहां से देख रहे हैं, ताकि आपको भी मैं थैंक्स बोल सकूं। वीडियो को लाइक एवं शेयर करने से आपका कुछ नहीं जाता और हमें यह मालूम चलता है कि हमारी वीडियो कहां कहां देखी जा रही है। साथ ही साथ इससे हमारा हौसला बढ़ता है। आइए चलते हैं अपने टॉपिक पर। भारत बांग्लादेश की टी ट्वेंटी सीरीज 6 अक्टूबर को शुरू हुई थी और अब तक भारतीय टीम दोनों मैचों को जीतकर सीरीज में दो से शून्य की अजेय बढ़त बना चुकी है। अब तीसरा मैच 12 अक्टूबर को हैदराबाद में खेला जाएगा। चूंकि भारत पहले ही सीरीज जीत चुका है, इसलिए संभव है कि आखिरी मैच के लिए टीम इंडिया अपनी प्लेइंग इलेवन में बदलाव कर सकती है। सूर्यकुमार यादव की कप्तानी में टीम इंडिया ने पहले मैच में मयंक यादव और नीतीश कुमार को इंटरनेशनल डेब्यू का अवसर दिया था। एक तरफ नीतीश दूसरे मैच में चौहत्तर रन की पारी खेलकर भारत के नए स्टार बन गए हैं, दूसरी ओर मयंक ने भी अच्छी लाइन लेंथ पर बॉलिंग करके दोनों मैचों में विकेट चटकाया है। ऐसे में आइए जानते हैं कि तीसरी और आखिरी भिड़ंत के लिए किन दो खिलाड़ियों को प्लेइंग इलेवन में मौका मिल सकता है। मयंक यादव और नीतीश रेड्डी इस सीरीज में पहले ही नाम कमा चुके हैं और अब डेब्यू करने वाले खिलाड़ियों की लिस्ट में हर्षित राणा का नाम भी जुड़ सकता है। हर्षित के लिए पिछला सीजन बहुत शानदार गुजरा, जहां उन्होंने केकेआर के लिए खेलते हुए तेरह मैचों में उन्नीस विकेट झटके थे। इससे पहले उन्हें जिम्बाब्वे के खिलाफ टी ट्वेंटी स्क्वाड में शामिल किया गया, लेकिन तब उन्हें डेब्यू का अवसर नहीं मिल पाया था। हर्षित को मौका मिलता है तो किसी एक मेन गेंदबाज को तीसरे मैच के लिए आराम दिया जा सकता है।
तिलक वर्मा अब तक टीम इंडिया के लिए 16 टी ट्वेंटी मैच खेल चुके हैं, जिनमें उनके नाम 336 रन है। वो 33.6 के बढ़िया औसत से बैटिंग करते आए हैं और अब तक दो अर्धशतक भी लगा चुके हैं। हालांकि वनडे मैचों में उनका प्रदर्शन कुछ खास नहीं रहा है, मगर टी ट्वेंटी मुकाबलों में उनके बैट से खूब रन निकले हैं। यदि उन्हें मौका दिया जाता है तो मिडिल ऑर्डर में से किसी एक खिलाड़ी को बाहर होना पड़ सकता है। अभिषेक शर्मा, सूर्य कुमार यादव, नीतीश कुमार रेड्डी, तिलक वर्मा, हार्दिक पांड्या, रिंकू सिंह, वॉशिंगटन सुंदर, वरुण चक्रवर्ती, अर्शदीप सिंह, मयंक यादव, हर्षित राणा।